जय श्री राधे कृष्ण। आप सभी का हमारे YouTube channel पे बहुत बहुत स्वागत है। आइए आज जानते हैं कि Ekadashi ke din chawal क्यों नहीं ग्रहण करना चाहिए, इसके पीछे क्या कारण है, तो जानेंगे आज इसके बारे में। सनातन धर्म में यूं तो हर व्रत का अपना विशेष महत्व बतलाया गया है, लेकिन एकादशी का व्रत यह बड़ा ही विशेष माना गया है। एकादशी तिथि भगवान विष्णु को समर्पित होता है, इसलिए एकादशी को हरिवासर या हरि का दिन भी कहा जाता है। हर महीने में कृष्ण पक्ष और शुक्ल पक्ष में दो एकादशी पड़ती है और एकादशी का व्रत सभी प्रकार के पापों को नष्ट करने वाला और अंत में मोक्ष को प्रदान करने वाला माना गया है। शास्त्रों में Ekadashi Vrat को करने का विशेष महत्व और नियम भी बतलाए गए हैं। कहा जाता है कि एकादशी के दिन अगर नियमों का पालन सही तरह से नहीं किया जाए तो व्रत का कोई फल प्राप्त नहीं होता, वह निष्फल हो जाता है। एकादशी के दिन बताया जाता है कि इस दिन तामसिक वस्तुओं का प्रयोग बिल्कुल भी नहीं करना चाहिए। इस दिन तामसिक भोजन से परहेज रखना चाहिए और चावल ग्रहण नहीं करना चाहिए। कहा जाता है कि इसे खाने से मन में अशुद्धता आती है। तो आइए जानेंगे कि Ekadashi ke din chawal क्यों नहीं खाना चाहिए। एकादशी का व्रत सभी प्रकार के पापों को नष्ट करने के लिए मोक्ष प्राप्ति के साथ एकादशी का व्रत इंद्रियों पर नियंत्रण के खास उद्देश्य से रखा जाता है, ताकि मन को निर्मल और एकाग्रचित रखा जाए। Ekadashi ke din chawal खाना निषेध बतलाया गया है। बहुत से लोग इस बात को जानते हैं, लेकिन इसके पीछे नियम क्या है इस बात से अनजान है। Ekadashi ke din chawal ग्रहण नहीं करना, इसके पीछे धार्मिक कारण और वैज्ञानिक कारण भी बतलाए गए हैं। पौराणिक कथा के अनुसार जब माता आदि शक्ति के क्रोध से बचने के लिए महर्षि मेधा ने अपने शरीर का त्याग कर दिया था, इसके बाद उनके शरीर का अंश धरती माता के अंदर समा गया। मान्यता है कि जिस दिन महर्षि का शरीर धरती में समा गया था उस दिन एकादशी थी और कहा जाता है कि महर्षि मेधा जो कि चावल और जौ के रूप में धरती पर उन्होंने जन्म लिया। यही वजह है कि चावल और जौ को जीव मानते हैं, इसलिए Ekadashi ke din chawal नहीं खाया जाता। मान्यता है कि Ekadashi ke din chawal खाना यानी कि महर्षि मेधा के मांस और रक्त के सेवन करने जैसा माना गया है, इसलिए Ekadashi ke din chawal ग्रहण नहीं करना चाहिए। और वैज्ञानिक कारण जो कि सनातन धर्म की परंपराएं और मान्यताएं किसी न किसी वैज्ञानिक दृष्टिकोण पर आधारित होती हैं। यह पूर्वजों का ही दिव्य ज्ञान का कमाल है।
जिससे यह परंपराएं आज भी सटीक बैठती है। वैज्ञानिक तथ्यों के अनुसार chawal में जल तत्व की मात्रा अधिक होती है, वहीं जल पर चंद्रमा का प्रभाव अधिक पड़ता है और चंद्रमा मन के कारक ग्रह माने जाते हैं। chawal को खाने से शरीर में जल की मात्रा बढ़ जाती है, इससे मन विचलित और मन चंचल होने लगता है। मन के चंचल होने से व्रत के नियमों का पालन करने में बाधाएं आती है। इसी कारण से Ekadashi ke din chawal खाना वर्जित बतलाया गया है। Ekadashi के व्रत में और कुछ बातों का ध्यान रखना चाहिए। इस दिन तामसिक वस्तुओं का प्रयोग बिल्कुल भी नहीं करना चाहिए, जैसे कि मांस, मदिरा, लहसुन, प्याज आदि का प्रयोग बिल्कुल भी नहीं करना चाहिए। इस दिन शुद्ध और सात्विकता का पालन करते हुए उपवास रहते हुए इस व्रत को करना चाहिए। अगर उपवास नहीं रह पाते हैं तो एक समय फलाहार का सेवन करना चाहिए। इस दिन किसी के ऊपर क्रोध नहीं करनी चाहिए। अपने मन में किसी के प्रति ईर्ष्या या द्वेष का भाव नहीं लाना चाहिए। इसके साथ ही न सिर्फ व्रती को बल्कि घर के सभी सदस्यों को झूठ बोलने और गलत कामों से बचना चाहिए। व्रत के दौरान मन में ईर्ष्या, द्वेष की भावना बिल्कुल नहीं आनी चाहिए। काम भाव, मदिरा का सेवन व वाद विवाद से भी बचना चाहिए और नियम निष्ठा का पालन करते हुए ही Ekadashi का व्रत करना चाहिए, तभी जाकर के पुण्य फलों की प्राप्ति होती है। तो आशा करता हूँ कि यह जानकारी आपको अच्छा लगा हो। ऐसे ही ज्ञानवर्धक जानकारियाँ प्राप्त करने के लिए हमारे इस चैनल को लाल बटन दबा करके सब्सक्राइब करें, साथ में बेल आइकन घंटी दबाएं ताकि मेरे वीडियो का नोटिफिकेशन आपके पास सबसे पहले पहुंचे। सुखी रहें और स्वस्थ रहें। जय श्री राधे कृष्ण। धन्यवाद।